Hello friends, welcome back to my channel spiritual love tarot. कैसे हैं आप लोग? आई होप खुश होंगे, अपनी लाइफ में एंजॉय कर रहे होंगे, हैप्पी होंगे। डियर, आज का टॉपिक है कि third party situation में क्या आपको justice मिलेगा या नहीं मिलेगा, क्या होने वाला है आपके साथ में। तो हम इस डेक से देखने की कोशिश करेंगे कि ये जो भी third party है इसका इसको क्या मिलने वाला है और आपको justice मिलेगा या नहीं। तो प्लीज़ यूनिवर्स गाइड करें कि मेरे जो प्यारे प्यारे व्यूवर्स हैं, इनकी लाइफ में जो भी सिचुएशन चल रही है, इनके साथ में जो इनजस्टिस हुआ है उसमें इनको justice मिलेगा या नहीं। प्लीज़ यूनिवर्स गाइड करें, प्लीज़ यूनिवर्स गाइड करें। डियर, ये एक जनरल रीडिंग है, collective reading है, जितना रेजोनेट करे उतना रख लीजिएगा, बाकी को स्किप कर दीजिएगा। जरूरी नहीं कि सभी से रेजोनेट करें, क्योंकि ये आपकी पर्सनल रीडिंग नहीं है। पर्सनल रीडिंग जो होती है वो हंड्रेड परसेंट रेजोनेट करती ही है, ठीक है। चलिए कार्ड्स को निकालते हैं और देखते हैं। यहाँ पर है किंग ऑफ सोर्ड्स की एनर्जी। जब तक मुझे एनर्जी फील होगी मैं कार्ड्स निकाल लूँगी और फिर देखते हैं क्या आता है। तो किंग ऑफ सोर्ड्स की एनर्जी आई है और आप देख लीजिए यहाँ पर है टॉरस, वर्गो, कैप्रिकॉन। तो टॉरस, वर्गो, कैप्रिकॉन है, Gemini, Libra, Aquarius, Aries, Leo, Sagittarius और यहाँ पर पाइसिस की एनर्जी आई है, तो पाइसिस भी है डियर। और देखते हैं कार्ड क्या बता रहे हैं। टेन ऑफ पेंटिकल्स है, फोर ऑफ कप्स है, द लवर्स है, तो लवर्स का भी कार्ड है। कार्ड्स आपको दिख रहे हैं डियर, ओके, देख लीजिए कार्ड्स आपको दिख रहे हैं, ठीक है। तो कार्ड्स निकल चुके हैं। बॉटम ऑफ द डेक देख लीजिए कि बॉटम के एनर्जी क्या निकली है। तो बॉटम के एनर्जी से टू ऑफ वॉन्ड है और डियर यहाँ पर टू ऑफ वॉन्ड है, यहाँ पर है ten of swords, the hanged man, ten of pentacles, knight of pentacles, six of wand. तो इतने कार्ड्स यहाँ से निकले हैं बॉटम की एनर्जी से। चलिए बॉटम की एनर्जी भी हम ले लेते हैं और फिर करते हैं रीडिंग को शुरू कि क्या बता रही है बॉटम की एनर्जी। तो आप देख ही पा रहे हैं बॉटम के कार्ड्स तो कुछ अलग ही निकले हैं और पूरी कहानी बयां कर रहे हैं कि क्या आपको justice मिलेगा या नहीं। तो justice की बात करी जाए तो डियर यहाँ पर मुझे ऐसा दिख रहा है कि शादी को लेके इनजस्टिस हुआ है, चाहे किसी भी तरह की शादी हो, आपकी अरेंज मैरिज हो, लव मैरिज हो, किसी भी तरह की शादी हो, यहाँ पर इनजस्टिस तो हुआ है। तो वो चीज़ यहाँ पर दिख रही है। ओके डियर, तो आपको कार्ड्स दिख रहे हैं। साइन मैं आपको बता देती हूँ, कर्क राशि, वृश्चिक राशि, मीन राशि है, वृषभ राशि, कन्या राशि, मकर राशि है, मेष, सिंह, धनु राशि है, मिथुन, तुला, कुंभ राशि है। तो जो राशियां हैं वो मैंने आपको बता दी है कि यहाँ पर ये सब राशियां निकली है। टॉरस निकली है, वर्गो निकली है, कैप्रिकॉन निकली है, एरीज, लियो, सैजिटेरियस है, जेमिनाई, लिब्रा, एक्वेरियस है और कैंसर, स्कॉर्पियो, पाइसेस है। ओके, तो ये सारे कार्ड्स हमें दिख रहे हैं। और डियर third party के लिए आपके पार्टनर की फीलिंग्स की बात करी जाए तो अभी आपके पार्टनर की third party को लेके बहुत सारे लोगों की एनर्जी है ना, तो मिक्स एनर्जी आ रही है यार। ऐसी एनर्जी आ रही है कि कोई का पार्टनर कुछ और सोच रहा है, कोई का पार्टनर कुछ और सोच रहा है, तो अलग अलग मिक्स एनर्जी मुझे यहाँ पर फील हो रही है। तो मैं आपको बताती हूँ कि क्या सोच रहे हैं फिलहाल। तो वो ऐसा लग रहा है कि आपके पार्टनर की मिक्स एनर्जी है और डियर शिकायतें तो बहुत है third party से, ठीक है। हो सकता है कि जो भी third party है उससे आपको भी पता है कि इनको शिकायतें कोई करने की तो आदत है, तो third party से पर ये चिपके हुए हैं, कहीं ना कहीं शिकायतें भी बहुत है, गिले शिकवे भी बहुत है, पर फिर भी अटैच है ये third party से। third party के साथ में इतना ज़्यादा अटैच है कि ये उनसे अलग नहीं रह पाते हैं। ये चीज़ मुझे यहाँ पर दिख रही है। और बात करी जाए इन दोनों के बीच में क्या चल रहा है, काफ़ी लोग ये जानने को बेकरार थे कि भाई इन दोनों के बीच में चलता क्या है, क्या चल रहा है अभी की सिचुएशन में बात करी जाए तो डियर आपको मैं बता दूं कि यहाँ पर third party और आपके पार्टनर एक साथ इतने चिपकू हो गए हैं, चिपके रहते हैं, कहीं ना कहीं घूमने जा रहे हैं तो एक साथ जा रहे हैं, मार्केट जा रहे हैं तो एक साथ जा रहे हैं, शॉपिंग जा रहे हैं तो एक साथ जा रहे हैं। मतलब आप समझ लीजिए कि इनका जीना बिल्कुल ऐसा हो गया है कि बिना एक दूसरे के रह नहीं पा रहे हैं। तो कुछ यहाँ पर दिख रहा है इन दोनों का रिश्ता जो है घूमना फिरना शॉपिंग करना इंजॉय में बीत रहा है, ये चीज़ मुझे दिख रही है। इंजॉयमेंट चल रहा है इन लोगों के बीच में और पता नहीं क्यों कहीं ना कहीं अंडरस्टैंडिंग की कमी भी दिखती है। कभी-कभी ये दोनों बहुत अच्छे से इतना ज़्यादा एक दूसरे को समझने की कोशिश करते हैं, कभी तो दोनों के बीच में महायुद्ध हो जाता है, दोनों की बात जो है बिगड़ जाती है। तो कुछ लोगों के पार्टनर की एनर्जी ऐसी होती है, अचानक से सडनली लड़ने झगड़ने लगते हैं, है ना, third party की थोड़ी सी बात को पकड़कर बैठ जाते हैं, तो वो चीज़ यहाँ पर दिख रही है। और कुछ लोगों की मैं बात करूँ तो भाई चिपके हुए हैं, बिल्कुल घूम रहे हैं, इंजॉय कर रहे हैं, उस third party के हाँ में हाँ मिलाए जा रहे हैं, ये चल रहा है आपके पार्टनर की लाइफ में, ठीक है। और बात यहाँ पर कुछ लोगों की ऐसी आ रही है कि अंडरस्टैंडिंग की कमी है आपके पार्टनर के बीच में, कुछ समझने को तैयार नहीं होते, कुछ इशू चल रहा है। हो सकता है इन दोनों में अक्सर बातें खराब हो रही हैं, हो सकता है कि third party कुछ छुपाने लगी है डियर आजकल। पहले वो पूरी बातें आपके पार्टनर से शेयर करती थी, क्यों? क्योंकि उसे तो उसके दिल में जगह बनानी थी, तो डियर वो ऐसी हमदर्दी दिखाने के लिए सारी बातें शेयर किया करती थी। लेकिन अब जब वक्त निकल गया है, भाई बंदा अपने पास आ गया है, तो अब वो अपने दिल के राज क्यों बताएगी, नहीं बता रही है वो अपने दिल के राज। और यहाँ पर आपके पार्टनर चाह रहे हैं कि ये third party अपनी पूरी बातें क्लियर बताए, कुछ ना कुछ तो third party का उनको पता चला है, इसलिए आपके पार्टनर नहा धो के पीछे पड़ गए हैं इस third party के। और डियर आजकल बहुत ज़्यादा चिपके रहते हैं, बहुत ज़्यादा इस third party से अटैच रहने की कोशिश करते हैं, इस third party के हर मोमेंट पे आ, अपनी नज़र रखने की कोशिश कर रहे हैं। और डियर यहाँ पर दिख रहा है कि बातें बहुत ख़राब हो रही है, अच्छा सा रिश्ता जो था वो ख़राब हो रहा है।
सॉरी गाइस, देखिए यहाँ पर मुझे ऐसा लग रहा है कि जो भी third party है ना, बहुत नेगेटिव सोच रही है, बहुत नेगेटिव एनर्जी में है। हो सकता है कि इस third party की नेगेटिव एनर्जी, जो भी तरह की एनर्जी है ना, ये दोनों के रिश्ते को बिल्कुल ख़राब कर रही है। चीज़ें बदल रही है। यहाँ पर क्लियर दिख रहा है कि चीज़ें जो है कहीं ना कहीं बदल रही है। कहीं ना कहीं आपके ऊपर जो नेगेटिव एनर्जी जो इन्होंने छोड़ी थी ना, वो नेगेटिव एनर्जी मुझे ऐसा लग रहा है इन्हीं को पकड़ रही है। अगर third party ने आपको किसी तरह की कोई डार्क एनर्जी, कोई ब्लैक मैजिक, किसी तरह का कोई एनर्जी सेंड किया था या कोई बुरी नज़र भी थी ना आपके रिश्ते पर लगाई थी, तो वही बुरी नज़र जाकर इस third party के रिश्ते पर लग रही है। देखिए जैसे को तैसा तो मिलता ही है, वही चीज़ यहाँ पर दिख रही है कि ये जो third party है इसकी एनर्जी ऐसी हो रही है, अभी पूरी तरह से नेगेटिव हो रही है। दोनों में तना खींचातानी चल रही है। आपके पार्टनर भी कम नहीं पड़ रहे हैं, third party भी कम नहीं पड़ रही है, दोनों एक दूसरे को खींच रहे हैं डियर। वही बातें हो रही है, आप ध्यान दीजिएगा जो बातें आपके साथ में हुई थी जब आपका रिश्ता था ना, तब उस इंसान ने इस रिश्ते में यही किया था कि आप दोनों के बीच में खींचातानी हो, आप दोनों के बीच में लड़ाई झगड़े हो, और वही हुआ। आपका पार्टनर आपसे दूर होता चला गया, third party के करीब आता चला गया। अब भाई आप शायद हो सकता है कहीं से कुछ अच्छा सा कुछ करा रहे हैं या कुछ आपने प्लानिंग करी है या फिर आप कोई हीलिंग वर्क कर रहे हैं आजकल, जिसका असर जो हो रहा है वो third party के रिलेशन पे हो रहा है, आपके पार्टनर के दिमाग पर हो रहा है। और दिमाग पर जब असर हो रहा है तो third party सारी दुनिया में सबसे ज़्यादा बेकार दिख रही है, उन्हें सबसे ज़्यादा नेगेटिव दिख रही है। तो यहाँ पर जो सिचुएशन आपके साथ में आई थी, आज वही सिचुएशन के तले आ गई है ये third party, और ये third party जो है बहुत ज़्यादा नेगेटिव हो रही है और नेगेटिविटी इन्हें पकड़ कर रख रही है डियर। बहुत ज़्यादा ऐसा दिख रहा है कि ये third party जो है ना आपके पार्टनर को पकड़ के रख रही है। पकड़ के रखने की कोशिश ये third party कर रही है, पर नेगेटिविटी किसको पकड़ रही है? third party को, ठीक है। जो आपके साथ हुआ ना, जैसा आपके लिए इस third party ने फीलिंग सेंड करी थी, जिस तरह की एनर्जी सेंड करी थी, जो जो इसने चाहा था, वही चीज़ें आज इसके सामने आ रही है। आपके पार्टनर ने तो आपको गलत ठहराया था, ठीक है, आप पर शक किया था, गलत बातें आपको बोली थी, ब्लेम किया था, आप ही कुछ गलत आ, थे, उन्होंने इस तरह से आपको बोला था। पर डियर ऐसा लगता है जो जो चीज़ें आपके पार्टनर ने आपको कही थी वही चीज़ें आज वो third party को कह रहे हैं। third party को ब्लेम कर रहे हैं कि तुमने मेरी ज़िंदगी में आकर पूरी ज़िंदगी ख़राब कर दी। ये शब्द आपके पार्टनर ने कहे थे कहे थे।
ये कहा गया था कि तुम गलत हो, तुम मेरी बातों का जवाब देती हो, तुम मुझसे मुंह चलाते हो, या तुम मुझसे आ, मुझ पर यकीन नहीं करती हो, तुम मुझसे प्यार नहीं करती हो, मुझे तुम पर शक होता है कि तुम कहीं और अटैच हो। आपको आपके पार्टनर ने ये भी कहा था, गलत कहा था आपके पार्टनर ने, आपको बहुत ऐसा कहा था कि आप झूठ बोलते हो, आप पे ट्रस्ट नहीं करा था आपके पार्टनर ने, आपको झूठी भी कहा था, आप पे ब्लेम किया था डियर, आपको अपने घर वालों के सामने जलील किया था इस इंसान ने। तो वही सारी चीज़ें क्यों की थी? क्योंकि इनके ऊपर जो भी एनर्जी थी, जिस तरह की एनर्जी इनके ऊपर थी, वो एनर्जी ने आपके पार्टनर का दिमाग घुमाया था। उस एनर्जी का आज ये इफेक्ट पड़ रहा है कि ये जो आपके पार्टनर है ना, आपके पार्टनर जो है, इसका जो दिमाग है वो एनर्जी खराब कर रही है। जो एनर्जी आपका दिमाग खराब कर रही थी वो अब आपके पार्टनर की तरफ बढ़ चली है। आपके पार्टनर की तरफ जाने का कारण ये है कि आपके पार्टनर ही उस इंसान को सबक सिखा सकते हैं। वो जा सकती थी third party के पास में वो नेगेटिव एनर्जी, लेकिन डियर वहां पर कुछ फ़ायदा नहीं होता। वो third party जो है इतना, लेकिन third party के ऊपर भी उस चीज़ का असर हुआ है और third party आपके पार्टनर से घमासान युद्ध कर रही है। जिस तरह से आप अपने पार्टनर से लड़ लेते थे, छोटी छोटी बातों पे बुरा मान जाते थे, उनके हर कही बात पे फिर बाद में गिल्ट फील करते थे, अरे यार ये मैंने क्या कर दिया। तो ये डार्क एनर्जी के यूज से आपने जो अपने अपने आ, रिश्ते को ख़राब किया था ना, वो सारी चीज़ें यहाँ पर मुझे दिख रही है कि अब आपको गिल्ट भी होता था कि भाई मैंने क्या कह दिया, मुझे ऐसा नहीं कहना चाहिए था, या मैंने इस रिश्ते को क्या कर दिया, एंड कैसे कर दिया, मुझे तो इस रिश्ते का एंड नहीं करना चाहिए था। तो यहाँ पर ये चीज़ें बहुत ज़्यादा दिख रही है कि ये रिश्ता जो है, ये एंड जो है आ, अब इस third party पे भारी पड़ने वाला है। जिस तरह का आपने भुगता है अब इनको भुगतना पड़ेगा। अब इस third party को वो सारी चीज़ें भुगतनी ही पड़ेगी। कहीं ना कहीं उन्हें लगता है कि आपने, आपके पार्टनर को लग रहा है डियर कि आपने हर बुरे वक्त में उनको सपोर्ट किया है और उनको हमेशा प्यार दिया है, फिर भी आपका दिल दुखाया है इस इंसान ने। मतलब इस इंसान को दिल में लगती है कोई बात कि भाई इन्होंने आपके साथ में इनजस्टिस किया है, और इनजस्टिस करने की वजह ये पार्टनर को फील होता है कि इन्होंने आपका दिल दुखाया था, आपके दिल के साथ खिलवाड़ किया था। तो आज भी वो उन बातों को याद करते हैं, याद करते हैं तो आप समझ लीजिए कि आप उनके दिल में हैं आज भी, आपको वो भूले नहीं हैं, भले ही उस इंसान ने आपके साथ में गलत किया था। कहते हैं ना कि सच्चे प्यार को कोई कभी नहीं भूलता, चाहे कुछ भी हो जाए। तो वही बात है आपके प्यार में, वही एहसास है आपके प्यार में कि वो इंसान आपका प्यार नहीं भूल पाया। और आप भी जानते हो कि आप जिस तरह का प्यार करते हो, जिस तरह का लव आप देते हो ना, वो प्यार उस इंसान को, वो प्यार उस बंदे को कहीं नहीं मिल सकता, पूरी दुनिया में नहीं मिल सकता आपके जैसा पार्टनर जो उसकी सारी गलतियों को माफ़ कर दे, जो उसकी सारी प्रॉब्लम को सॉल्व कर दे, जो हर मुसीबत में उसका साथ दे दे, ऐसा बंदा उसको कहीं नहीं मिल सकता है। ये चीज़ मैं बोल रही हूँ, क्यों? क्योंकि मुझे ऐसा लगता है कि आपके पार्टनर को आपने ज़रूरत से ज़्यादा प्यार किया था, ज़रूरत से ज़्यादा उस रिश्ते को संभालने के लिए एफर्ट डाले थे, ज़रूरत से ज़्यादा आपने उस रिश्ते को संभाला था, पर डियर वो इंसान आपकी तकदीर में था ही नहीं। ये third party के कहने पर चल रहा था और इस third party के कहने से इन्होंने पूरा का पूरा रिश्ता खराब कर दिया, हरे अच्छा भरा हुआ परिवार खराब कर दिया, शादी खराब कर दी, रिलेशन खराब कर दिया, कितने साल का रिश्ता खराब कर दिया इस इंसान ने, आपने सोचा भी नहीं होगा। आप उनको प्रोटेक्ट करते थे। ये पार्टनर आपका ये सोचता है कि आप उनको बहुत ज़्यादा प्रोटेक्ट करते थे, आपकी एनर्जी उन्हें प्रोटेक्ट करती थी और आप उन्हें सेव रखते थे। तो ये चीज़ यहाँ पर आपके पार्टनर के दिल में चल रही है। आप उनके लिए प्रेयर करते थे, प्रार्थना करते थे यूनिवर्स से कि उन पर कभी कोई विपत्ति ना आए, और उन्हें ये फील भी होता था कि हाँ आपकी ही प्रेयर है जो उन्हें आज तक परेशानियों से बचाती आई है। तो आज वो यही चीज़ों के बारे में सोच रहे हैं कि आपके प्रेयर के कारण ही वो परेशानियों से निकल पाए हैं और अभी भी फीलिंग्स है आपके लिए, आपके लिए फीलिंग्स है, प्यार है, अपने अंदर अंदर घुट रहे हैं डियर आपके पार्टनर, बहुत ज़्यादा घुट रहे हैं। इनको एक घुटन सी हो रही है, कहीं ना कहीं आपके पार्टनर के दिल में एक घुटन हो रही है, घुट रहा है ये इंसान। देखिए यहाँ पर जो कार्ड है वो कार्ड यही बता रहा है कि ये इंसान अंदर ही अंदर घुट रहा है, इनको घुटन हो रही है, इनको समझ नहीं आ रहा क्या करे, कैसे इस सिचुएशन से बाहर जाए। आप यकीन मानिए कि ये सोच रहे हैं कि कैसे इस सिचुएशन से बाहर जाए। हैंग्ड हो चुके हैं, चाहते तो हैं पर क्या करें, हैंग्ड हो चुके हैं ये पार्टनर। और भाई इनके हाल तो आप देख ही रहे हैं कि क्या हाल हो गए हैं। इनको ऐसा लग रहा है कि बस दर्द भरी रातें कब कटेगी और कब सवेरा होगा। तो यहाँ पर यही दिख रहा है कि इन उनको एहसास है कि उन्होंने आपका दिल दुखाया है, उन्होंने आपकी उन्होंने third party की वजह से आपको बहुत परेशान किया है, बहुत परेशान किया है। ये चीज़ तो मैं बता दूं, आप बहुत परेशान हुए इस third party situation के कारण। अब आपके पार्टनर जो है ना, उनको कुछ फील होने लगा है, कहीं ना कहीं उनको ऐसा फील होने लगा है कि आपका और इनका जो रिश्ता है वो सोलमेट वाला रिश्ता है, एक डिवाइन से कनेक्ट रिश्ता है। और डियर ये पार्टनर जो है कहीं ना कहीं आपके साथ में एक सोल कनेक्शन फील करते हैं, आपके साथ उन्हें खुशी मिलती है। पता नहीं क्यों आपके पार्टनर को आपके साथ में बहुत अच्छा लगता है, लक मानते हैं आपके पार्टनर आपको। देखिए क्या होता था पहले, जब आप इन्हें कोई बात बोलते थे, आप उनको कुछ डांटते थे या समझाते थे, तो उन्हें आपकी बातें जो है खटकती थी, उन्हें आपकी बातों में बहुत प्रॉब्लम होती थी। पर डियर यहाँ पर दिख रहा है कि सारी प्रॉब्लम, अ, जो थी ना जो इन्होंने क्रिएट करी है, अब वो उस सारी प्रॉब्लम को हटाएँगे और जो वादे इन्होंने किए थे, जो वादे इन्होंने तोड़ दिए हैं, उसे निभाएँगे डियर। ये आपकी तरफ खिंचाव महसूस कर रहे हैं, मुझे ऐसा लग रहा है आपकी तरफ खिंचाव महसूस कर रहे हैं। नो कांटेक्ट है डियर, का, काफी लोगों के बीच में नो कांटेक्ट चल रहा है, आपके पार्टनर आपसे बात नहीं कर रहे हैं। और यहाँ पर मुझे ऐसा लग रहा है मैसेज आ सकता है, कुछ लोगों के पार्टनर की तरफ से आपको मैसेज आ सकता है, क्योंकि उनका दिल कर रहा है आपसे बात करने का, वो आपको justice देना चाहते हैं, अब आपके साथ में न्याय करना चाहते हैं, स्ट्रॉन्ग डिसीजन लेना चाहते हैं। नो कम्युनिकेशन में है अगर आप लोग, तो वो अब कम्युनिकेशन करना चाहते हैं और कम्युनिकेशन करेंगे। आप लोगों को आपके पार्टनर की तरफ से कम्युनिकेशन का मैसेज मिल सकता है, कुछ ना कुछ बात करने की चीज़ स्टार्ट हो सकती है, बातें स्टार्ट हो सकती है डियर। तो ये पार्टनर जो है, मैं आपको बता दूं, कमिटमेंट पूरा करेंगे। अगर ये कमिटमेंट के नाम से भाग रहे थे तो ये कमिटमेंट पूरा करेंगे, स्ट्रॉन्ग डिसीजन लेंगे, स्ट्रॉन्ग डिसीजन लेंगे डियर, आपके लाइफ में आना ही होगा। तो ये पार्टनर जो है अब बस चले आ रहे हैं, इनको आना है आपकी लाइफ में। अब ये स्पिरिचुअल हो गए हैं, ठीक है, स्पिरिचुअलिटी से कनेक्ट हो रहे हैं, आप भी कनेक्ट हो रहे हैं और आपके पार्टनर भी कनेक्ट हो रहे हैं। और डियर आप चाहते हैं कि ये पार्टनर जो है आपकी लाइफ में आए तो स्ट्रॉन्ग डिसीजन लेकर आए, वरना आप इन्हें अपनी लाइफ में नहीं रखना चाहते हैं। देखिए आप जो है ना कहीं ना कहीं स्पिरिचुअलिटी से इतना ज़्यादा कनेक्ट हो गए हैं कि चीज़ों को समझ रहे हैं, चीज़ें कहाँ गलत है कहाँ सही है, तो आप अपनी इंट्यूशन की सुनने की कोशिश कर रहे हैं। मुझे लग रहा है आपने बहुत वेट किया है इस पार्टनर का आने का, मुझे ऐसा फील हो रहा है आप चाहते हैं कि ये पार्टनर जो है आपकी ज़िंदगी में आ जाए, आपको justice दे। तो डियर यहाँ पर हंड्रेड परसेंट आपकी लाइफ में justice होने वाला है। यही गाइडेंस है आपके लिए कि आप स्पिरिचुअलिटी से कनेक्ट हो जाएं, जो चीज़ें खराब हो गई है उनको सही करने के बारे में सोचें और आपने जो भी प्रेयर करी है, जो भी तपस्या करी है, उसका फल बहुत जल्द आपको मिलने वाला है। लव, इमोशन, सब कुछ आपका आ, सच्चा प्यार जो है सब कुछ आपकी ज़िंदगी में आएगा और बहुत जल्द आपकी ज़िंदगी में आने वाला है। आपको बदल के रख देंगे आपके पार्टनर, अब इतना प्यार देंगे आपके पार्टनर आपको। आपको रहना है हाई वाइब्रेशन में, बिल्कुल अपने इमोशंस पे काबू रखना है, अपने लव पे काबू रखना है। ऐसा नहीं कि अपने इमोशंस में, अपनी भावनाओं में बहकर आप गलत डिसीजन ले लें डियर। क्यों? क्योंकि ये पार्टनर जो है अभी आपके साथ में justice करना चाहेंगे और ये अब आपके ज़िंदगी में आकर बैलेंस करना चाहेंगे। आपका और इनका जो रिश्ता है जो ख़राब कर गए थे, अब वो बैलेंस में लेकर आना चाहते हैं। तो कम्युनिकेशन तो होने वाला है।
काफ़ी लोगों के लिए मुझे ऐसा लग रहा है कि कम्युनिकेशन का कार्ड है। रीडिंग देखते देखते ही आपको कम्युनिकेशन हो सकती है, अपने पार्टनर से आप बात कर सकते हैं, उनसे कनेक्ट हो सकते हैं। वो चीज़ मुझे यहाँ पर दिख रही है कि आप और आपके पार्टनर जो है, हो सकता है किसी कम्युनिकेशन किसी बात के लिए कोई बात हो या फिर किसी तरह की कम्युनिकेशन यहाँ पर हो रही है, पर डियर ये स्टक है, कैसे स्टार्ट करेंगे, कैसे क्या करेंगे, इनको समझ नहीं आ रहा है, क्योंकि तकलीफ इनको भी है, दर्द इनको भी है, पर कह नहीं पा रहे हैं।
ओके डियर, तो चलिए कुछ इमेजेस निकालते हैं और देखते हैं कि आपका या आपके पार्टनर के नेम का इमेजेस है या नहीं है, क्योंकि काफ़ी लोग फिर बोलते हैं कि मैडम आप इमेजेस नहीं निकाले हैं, तो मुझे याद नहीं रहता है डियर, इसलिए नहीं निकालती हूँ, वरना मैं ले लेती हूँ हमेशा। तो आज मैं निकाल के ही रखी थी, मैंने कहा कि देखेंगे, ठीक है। तो इतने इमेजेस हमने निकाले हैं और यहाँ पर एक नंबर निकला है, वो है सिक्स नंबर। हो सकता है कोई खास नंबर हो आप लोगों के लिए, तो आप देख लीजिए six number, four number, one number और डियर यहाँ पर है सेवन नंबर। तो हो सकता है seventeen date, fourteen date, sixteen date, है ना। तो ये कोई खास डेट हो सकती है आप लोगों के लिए। और यहाँ पर कुछ इमेजेस जो निकला है वो है के डी सी आई, के डी सी आई कोई खास नेम आपका या आपके पार्टनर का हो सकता है। डब्लू है, बी है, ओ है, U, C, C two time आया है, डी भी टू टाइम आया है, आप देख लीजिए। ओके डियर, तो जो इमेजेस निकले हैं वो आपको दिख रहे होंगे कि क्या आया है, K D C E double O B I V D C U और ये यू है और डब्लू। ओके, तो आपको इमेजेस दिख रहे हैं और नंबर भी मैंने बता दिए हैं। आई होप आपको रीडिंग अच्छी लगी होगी, कुछ ना कुछ गाइडेंस मिला होगा, कुछ ना कुछ हेल्प मिली होगी डियर। और अगर वीडियो अच्छा लगा है और कुछ समझ में आया है या आपको हेल्प मिली है तो प्लीज़ यूनिवर्स को ग्रेटिट्यूड शो करना मत भूलिएगा, वीडियो को लाइक करना मत भूलिएगा। और जो लोग फर्स्ट टाइम चैनल पर आ रहे हैं प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। सपोर्ट करने के लिए बहुत बहुत थैंक यू दिल से।